इमली 25 जनवरी 2022. त्रिपाथी समाचार देखते हैं और एक अग्यात शब के बारे में हैरान है. वे यह सोचकर घबरा जाते हैं कि यहादी, इमली आर्यन का होगा. रूपाली का कहना है कि भाय को कुछ नहीं होगा. अनु अंदर आती है और पूछती है कि क्या हुआ. हरीश उसे बचाव दल को बमविसफोट क्षेत्र में एक शब मिलने की सूचना दी. अनु चौक कर खड़ी हो जाती है. नर्मदा आर्यन के लिए चिंतित हो जाती है. अपर्णा उसे विश्वास दिलाती है कि उनके बच्चों को कुछ नहीं होगा. अनु पूछती है कि वो इतन अनु का कहना है कि शायद नौकर इमली मर चुका है. पंका जो से रोकने के लिए चिल्लाता है. आगे अपर्णा चिल्लाती है कि इमली उसकी बेटी है और वो अनु को अपने बच्चों के बारे में बुरा भला बरदाश्ट नहीं करेगी. बचाव दल घायल इमली को स्ट् पोटक शेत्र में थे, लेकिन केवल तीन पाए जाते हैं और एक के टुकडे टुकडे हो गए होंगे. यह सुनकर इमली गिर जाती है. इमली के लिए चिंतित सुनकर मीठी अस्पताल पहुचती है और अस्पताल के बिस्तर पर उसे जिंदा देखकर आराम करती है. वह इमली क हिलती है और अपनी आखे खोलने के लिए विनती करती है. नज उसे मरीज को आराम करने के लिए कहती है. इमली मीठी का हाथ पकरती है, आखे खोलती है और आदित्य के बारे में पूछती है. नज ने बताया कि एक व्यक्ती लापता है. इमली नाम पूछता है. नज का कहना गबरा जाती है कि आदित्य गायब है और कहती है कि वह जाकर बाबु साहिब को खोजेगी. नर्से उसे रोकती है और कृत्रिम निद्रावस्था का इंजेक्शन लगाने की कोशिश करती है लेकिन वह उन्हें धक्का देती है और भाग जाती है. त्रिपाठी आगे खबर दे है कि नौकर इमली अपने प्रेमी के साथ अस्पताल में सुरक्षित है और आदित्य को नहीं बचा सकती. मालिनी घबरा जाती है और चिलाती है कि आदित्य को कुछ नहीं हो सकता और उसने टीवी तोर दिया. अनो उसे सात्वना देती है और उसे अपने बच्चे के बारे म में सोचने के लिए कहती है। अपर्णा कहती है कि आदित्य को कुछ नहीं होगा। मालिनी पूछती है कि उसका बच्चा उसके पापा से मिलेगा या नहीं। अपर्णा कहती है कि आदित्य ठीक है क्योंकि इमली उसके साथ है और याद दिलाती है कि इमली ने आदित्य को कई बार बचाया। मालिनी चिलाती है कि जब से इमली उसके जीवन में आये है तब से आदित्य की जान को खत्रा है। अपरना कहती है कि उसे इमली पर पूरा भरोसा है। इंस्पेक्टर ने अपने वरिष्ट को बताया कि एक लड़की बच गई है। लेकिन एक आदमी गायब है इमली विसफोर्ट स्थल पर पहुँचती है। इंस्पेक्टर ने उसे अस्पताल लोटने के लिए कहा। इमली पूछती है कि क्या उन्होंने आदित्य को पाया। इंस्पेक्टर का कहना है कि अभी नहीं, उसका शव मिलने के बाद वे उसे सूचित करेंगे। इमली ने पकड़ता है और कहता है कि वह यहां नहीं है, वह विरोध करती है और उसका हाथ काट देती है, वह उसे कसकर गले लगाता है और वह जोर से रोती है, नीठी वहां पहुँचती है, इमली उसे सभी को सूचित करने के लिए कहती है कि केवल वही आदित्य को हर बार वापस लात आदित्य उसे अनुमती देता है.